इसको अगर ब्रेक करके ऊपर गया दोबारा से आएगा तो क्या करेगा, ये सपोर्ट की तरह यहाँ पे बिहेव करेगा, मार्केट को यहाँ से पुश करने के प्लान करेगा यहाँ पे, है ना। तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। ये वीडियो आपकी लाइफ चेंजिंग वीडियो हो सकती है। रीज़न ये है कि इसमें मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि सपोर्ट और Resistance क्या होता है, कितने प्रकार का होता है, कहाँ पे बनता है, कैसे बनता है, कैसे ट्रेड लेना चाहिए, उसके मतलब कैरेक्टरिस्टिक उसका क्या होता है। यकीन मानिए जो भी जितने भी ट्रेडर होते हैं, सपोर्ट और Resistance के बिना आप ये समझने कि आप प्रॉफिट बना ही नहीं सकते। बहुत सारे लोग होते हैं कि सपोर्ट और Resistance सीखते सीखते साल दो साल लगा देते हैं और प्रॉफिट बनता नहीं है उनका, फिर लास्ट मार्केट से हार मान के चले जाते हैं। क्योंकि बहुत ही ज़रूरी होता है, अगर आपने गलत तरीके से भी support resistance बना दिया तो भी दिक्कत है। सही तरीके से आप बनाइए, कैसे प्लान करना है नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि सपोर्ट और Resistance पे एंट्री कैसे बनानी होती है। आप बेसिक अगर सपोर्ट और Resistance सीख गए ना तो मैं गारंटी के साथ बता रहा हूँ आप प्रॉफिट बनाने वाले हैं। और ये भी आप समझ लीजिए, ये वीडियो बस आखिरी होने वाली है सपोर्ट और Resistance से रिलेटेड। इसके बाद आपको support resistance से रिलेटेड कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये एक तरह से आप ऐसा कोर्स आप समझिए कि सपोर्ट और Resistance का मैं आप लोगों को कोर्स दे दे रहा हूँ, बहुत ही सिंपल शब्दों में, पूरा ए टू जेड क्या है कैसे है, है ना। तो वीडियो काफ़ी मज़ेदार और नॉलेजफुल होने वाली है, ठीक है। लाइक आपका मुझे एक चाहिए, मेरे मोटिवेशन के लिए ज़रूरी है, तभी मैं आपको आने वाले टाइम में इसी तरह से ही मेहनत करूंगा, क्योंकि ये वीडियो मुझे नहीं पता कि आधे घंटे की होगी, एक घंटे की होगी, I don't know. जितना हो पाएगा मैं समझाऊंगा आप सभी को, सिखाऊंगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे शुरू करते हैं फटाफट, सपोर्ट और Resistance का आज यहाँ पे चैप्टर क्लोज करेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं, मैंने एक यहाँ पे ग्राफिक्स बनाया हुआ है। तो यहाँ पे हमने लिखा है सीधा सीधा सपोर्ट और Resistance दो तरीके के मैंने बताए हैं, स्टैटिक support resistance हो गया और दूसरा डायनामिक हो गया। स्टैटिक में दो तरीके के, हॉरिजॉन्टल बेस हो गया, मतलब सीधी ऐसे एक रेखा, मतलब आप ऐसे हॉरिजॉन्टल लाइन आप खींच दी, वो support resistance होता है। दूसरा होता है ट्रेंड लाइन। ट्रेंड कितने प्रकार के होते हैं? तीन ट्रेंड होते हैं, मतलब एक तो होता है आपका डाउन ट्रेंड, दूसरा अप ट्रेंड, तीसरा होता है कि आपका साइडवेज ट्रेंड होता है। तो ट्रेंड लाइन जब हम बनाते हैं वहाँ पे ट्रेंड के मतलब साथ साथ, तो वहाँ पे एक support resistance क्रिएट होता है, उसको हम बोलते हैं, मतलब स्टैटिक ही कुल मिला के होता है। हॉरिजॉन्टल आप कह लीजिए, trend line, trend line base आप कह लीजिए, मतलब ये स्टैटिक होते हैं। और डायनामिक में क्या होता है, आपका मूविंग एवरेज काम करता है, ठीक है। ये तो स्टेबल रहेंगे, ये वाले जितने ये वाले जो भी हैं support resistance ये स्टेबल रहेंगे, लेकिन यहाँ पे support resistance क्या होता है, वो प्राइस के साथ साथ वो डायनामिक होता जाता है, वो चेंज होता जाता है, ठीक है। यहाँ पे हम सीखेंगे। अब यहाँ पे आगे देखते हैं कि स्टैटिक मतलब हॉरिजॉन्टल लाइन बेस में मतलब क्या क्या आता है। हॉरिजॉन्टल लाइन बेस में क्या है कि support resistance लेवल है और support resistance जोन है। Support resistance लेवल में क्या है, सिंगल support resistance लेवल और मल्टीपल support resistance लेवल। इसमें क्या है, जोन के अंतर्गत आपको भी इसमें भी सिंगल support resistance जोन है और मल्टीपल support resistance जोन है, बराबर है, समझ में आ गया। अब अगला पार्ट अब देखिए क्या है।
ट्रेंड लाइन बेस आप यहाँ पे देखिए, डाउन ट्रेंड में है, अप ट्रेंड में है, ठीक है। होगा इसमें डाउन ट्रेंड में फॉलिंग सपोर्ट होगा और फॉलिंग Resistance होगा। अप ट्रेंड में क्या होगा, राइजिंग Resistance और राइजिंग सपोर्ट, ठीक है। मूविंग एवरेज जो कि डायनामिक support resistance के कैटेगरी में आएगा, ठीक है। इसमें क्या दो कैटेगरी है, एक तो आपका support resistance लेवल होता है और support resistance जोन होता है, बराबर है। मैं आपको सब सिखाऊंगा, ध्यान से समझिएगा। इसके बाद दूसरी वीडियो आपको देखने की जरूरत नहीं है, अभी मैं गारंटी के साथ बता रहा हूं आपको। support resistance के कैरेक्टरिस्टिक क्या है, यहाँ पे आप देखिए दो तरीके के हैं। अगर आपका एक सपोर्ट है वो ब्रेक हो जाता है तो बाद में वही सपोर्ट आपका सपोर्ट बिकम्स Resistance हो जाता है, और कोई Resistance है वो अगर वो ब्रेक हो जाता है तो क्या हो, क्या हो जाएगा, Resistance बिकम्स सपोर्ट, वो फिर वो बाद में सपोर्ट की तरह काम करेगा, बराबर है। और एक लास्ट में एडिशनल मैंने यहाँ पे दिया है, बहुत अच्छा काम करता है, channel based support and resistance. ये क्या होता है, मार्केट अगर रेंज में है, रेंज आपका दो तरीके का होता है, एक होता है एक्युमुलेशन फेज होता है, दूसरा होता है डिस्ट्रीब्यूशन फेज। तो वहाँ पे भी आपका एक मतलब सपोर्ट और Resistance से आप प्लॉट करते हैं, जिधर ब्रेक करेगा उधर आप ट्रेड लेते हैं। एक होता है ट्रेंडिंग, डाउन ट्रेंड होगा और या फिर अप ट्रेंड में होगा, तो एक चैनल बनाएगा, आपको आगे मैं सिखा रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे पहला जो चैप्टर है वो उसको मैं यहाँ पे शुरू करता हूँ, वो है स्टैटिक्स, हॉरिजॉन्टल बेस और ट्रेंड लाइन बेस। अब यहाँ पे सबसे पहले हम यहाँ पे हॉरिजॉन्टल बेस सीखते हैं, जिसमें कि आपका जो है कि सिंगल support resistance लेवल होगा, मल्टीपल support resistance लेवल होगा हॉरिजॉन्टल के अंदर, हॉरिजॉन्टल लाइन, ठीक है। चलो अब यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन सिंगल और मल्टीपल पहले सीखते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने चार्ट ओपन कर लिया है बैंक निफ्टी का। टाइम फ्रेम आप कोई भी इस्तेमाल करिए, पाँच मिनट का, एक घंटे का, पंद्रह मिनट का, एक मिनट का, सब में आपका support resistance बनता है। अभी देखिए होता क्या है, जनरली मैं आपको support resistance की बेसिक थ्योरी बता देता हूँ। मार्केट क्या होता है, अगर अप जा रहा होता है, ठीक है, फिर वो कहीं किसी पॉइंट से वो नीचे आता है, फिर दोबारा से अप जाता है, तो प्रोबेबिलिटी ये रहती है, लोगों का मानना ये रहता है जिस पॉइंट से ये क्या होता है कि मार्केट यहाँ से रिवर्स हुआ था उसी पॉइंट से दोबारा भी रिवर्स हो सकता है। होगा या नहीं ये जरूरी नहीं है, रिवर्स हो सकता है, ऐसा मानना होता है लोगों का, ठीक है। तो ये जो लाइन होता है क्या काम करेगा, मतलब ये ऊपर से Resistance मतलब रुकावट, अवरोध पैदा कर रहा है, तो मार्केट यहाँ से नीचे की तरफ फॉल कर सकता है। तो क्या होता है, ये ये Resistance होता है। मतलब मार्केट जब भी ऊपर जा रहा होता है किसी पॉइंट से वो जिस पॉइंट से नीचे आ सकता है उसको क्या बोलते हैं, वो Resistance है, ठीक है। ये Resistance हो गया। उसी के विपरीत जो है अगर मार्केट यहाँ तक नीचे आया था, दोबारा ऊपर गया था, तो इस पॉइंट से हमने देखा कि मार्केट एक बार रिवर्स हुआ था, मतलब मार्केट डाउनफॉल में था और यहाँ से ऊपर चला गया था। दोबारा जब ये आएगा तो दोबारा ये भी प्रोबेबिलिटी होती है कि यहाँ से मार्केट रिवर्स कर सकता है। तो यानी इस लाइन से क्या हुआ कि इसी जोन से या इसी लेवल से मार्केट यहाँ से बाउंस बैक किया था, तो इसको हम क्या बोलते हैं, ये भैया सपोर्ट की तरह यहाँ पे बिहेव कर रहा है। मतलब मार्केट अगर नीचे आ रहा होता है तो क्या होगा, वो सपोर्ट की तरह काम करेगा, ऐसा कोई जोन या ऐसा कोई लेवल होता है, ठीक है।
सपोर्ट लेके वो ऊपर की तरफ निकल जाता है, और मार्केट अगर ऊपर जा रहा होता है तो रेजिस्टेंस लेके नीचे की तरफ आ सकता है। अगर वो रेजिस्टेंस ब्रेक हो गया, मतलब वो ब्रेक हो गया, फिर वो मार्केट ऊपर निकल जाएगा, ऐसा होता है, ठीक है। ये बेसिक फंडा हो गया। अब आपको यहाँ पे मैं सिंगल, जो कि इसमें था, क्या है, सिंगल support resistance लेवल और मल्टीपल support resistance लेवल, यहाँ पे हम ये सीखते हैं। यहाँ पे ट्रेंड लाइन मिल जाता है। देखिए ये ट्रेंड लाइन आप इसको यूज करना है, मैंने यहाँ पे फेवरेट में सेलेक्ट करके रखा है। एक हॉरिजॉन्टल लाइन है यहाँ पे आपको दिख जाएगा, और एक आपको इसमें दिखेगा, मतलब ये जो ब्रश यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे आप देखिए रेक्टेंगल है, ठीक है। इन्हीं तीन चीज़ों का हम यहाँ पे यूज करते हैं, मतलब सपोर्ट और रेजिस्टेंस मार्क करने में, जो कि हम स्टैटिक बेस यूज, मतलब support resistance होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम स्टैटिक ही सीख रहे हैं अभी, डायनामिक हम बाद में अभी देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन फेवरेट में सेलेक्ट करके रखा हुआ है, तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और देखिए मार्केट क्या हुआ था, इस पॉइंट पे नीचे आ रहा था, तो हम यहाँ पे इसे क्लिक कर देंगे तो एक लाइन हमने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया, ठीक है। तो हमने बस सिंगल सिंगल एक तरह से सपोर्ट बनाया, मतलब एक बार एक ही बार मार्केट यहाँ नीचे आया था, तो इसको हम क्या बोलेंगे, single support level, single support level, मतलब एक ही बार टच किया है, है ना। अगर इसको ध्यान से देखिए, एक बार यहाँ पे भी आया था, तो अगर ये टच किया होता, हमने हमने तो अभी यहाँ पे इसी को देख के प्लॉट किया, तो मतलब ये सिंगल ही हुआ अभी। अगर कोई ऐसा अगर जगह होता है, फिर कोई ऐसा लेवल होता है जो कि मतलब यहाँ से ये दोबारा दो बार टच किया रहता तो हम उसको मल्टीपल बोल सकते थे, मतलब एक से ज़्यादा तो मल्टीपल, दो तीन हो सकता है ऐसा चार। तो ये क्या हो गया, सिंगल सपोर्ट लेवल है, ठीक है, ये लेवल होता है। अब ये मार्केट क्या होगा, अगर यहाँ पे चल रहा है, अभी अभी यहाँ पे चल रहा है, अगर ये नीचे आता है दोबारा से ऐसे सपोर्ट लेके जा सकता है यहाँ से, ठीक है। तो क्या हुआ, यहाँ से मार्केट बाउंस बैक कर गया, यानी ये सपोर्ट जो हमने यहाँ पे लेवल बनाया हुआ है, यहाँ तक मार्केट आया था, तो ये तरह से सपोर्ट की तरह यहाँ पे काम किया, बराबर है। अब आगे देखते हैं। अब इसी तरह से इसको सब सबको मैं यहाँ पे डिलीट करता हूँ और दोबारा से इस लाइन को देखिए, यहाँ तक मार्केट आया था, हमने यहाँ पे प्लॉट कर दिया। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, अब हम इसको क्या कह सकते हैं, मल्टीपल कह सकते हैं ना, मल्टीपल लेवल कह सकते हैं नहीं, क्योंकि यहाँ पे भी आया था, थोड़ा थोड़ा ही रह गया, मान के चलते हैं टच भी कर दिया है। तो एक यहाँ पे हो गया, दो यहाँ पे, देखिए यहाँ पे दो बार हुआ, यहाँ पे ध्यान से देखिए, एक बार ये हुआ, दूसरी बार यहाँ पे टच किया, इसको ऐसे आप रखिए, ठीक है, दो बार टच किया तो मल्टीपल सपोर्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दो बार टच किया और यहाँ पे मार्केट आ रहा है, लेकिन इस एरिया से अभी मतलब ये टच नहीं किया है, ये जो लेवल हमने यहाँ पे ड्रॉ किया है, ठीक है, ये मार्केट क्या हो सकता है कि यहाँ से आके इसी पॉइंट से ऊपर निकल सकता है, बराबर है, ये लेवल होता है। अब यहाँ पे मैं आपको जोन बताना बता रहा हूँ, ठीक है, जोन कैसे बनता है। मार्केट आया था, ये देखिए जो डंडी है, कैंडल्स के नीचे एक डंडी लगी हुई है, मतलब ये विक है, इसको बोलेंगे। मैं अगर जूम करके यहाँ से दिखाता हूँ तो यहाँ से देखिए यहाँ पे विक लगी, इसमें भी छोटा सा विक लगा हुआ है। तो यहाँ पे जब हम बनाते हैं इसको कैसे जोन बनाते हैं, ये हम रेक्टेंगल का यूज करते हैं, जो कि आपको यहाँ से इस वाले ब्रश वाले के यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे रेक्टेंगल बनाते हैं, जैसे कि ये वाला पॉइंट हम पकड़ेंगे और ये जितना वीक होता है पूरा पूरा पकड़ते हैं, जिससे कि ये भी टच हो जाएगा, और इसको हम ऐसे प्लॉट कर देते हैं और इसके नीचे तक यहाँ पे, जैसे ये भी नीचे टच हो गया और देखेंगे तो ये भी टच हो रहा है, तो ये मतलब जितना ज़्यादा हम यहाँ पे टच कराएंगे उतना ही ज़्यादा अच्छा रहता है, ठीक है। ये हो गया।
तो अब देखिए यहाँ पे कितना ये भी टच हो गया, जैसे कि इसको मैं इधर बढ़ाता हूँ तो ये भी वाला भी लाइन टच है और यहाँ पे पूरा वीक हमने कवर किया हुआ है, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे क्या बना दिया, जोन बना दिया। पहले हम यहाँ पे एक लाइन ऐसे प्लॉट करते थे, वो क्या था, ऐसे करते थे, वो लेवल था, ठीक है। लेवल से अच्छा जोन होता है, क्योंकि जैसे अगर हमने यहाँ पे लेवल ऐसे ड्रॉ कर दिया तो क्या होगा कि मार्केट हो सकता है कि जैसे कि लास्ट टाइम यहाँ पे आप देखिए कैसे आया था, नीचे आ रहा था और ये यहीं से ऊपर चला गया, यहाँ टच नहीं किया तो आप, आपकी एंट्री मिस हो सकती है, आपकी एंट्री मिस हो सकती है, या फिर ये बीच से भी यहाँ से भी निकल सकता है, या फिर ये टच करेगा तो ही आप प्लान करेंगे। तो क्या होता है कभी-कभी ऐसा भी करता है मार्केट, थोड़ा नीचे आ गया तब ये ऊपर जाता है, तो आप ये सोचेंगे अरे यार ये तो नीचे निकल गया तो आप एंट्री नहीं लेंगे, या फिर आप नीचे की तरफ प्लान करने लगेंगे, मतलब चलो यहाँ से शॉर्ट करते हैं, फिर मार्केट क्या हुआ निकल गया ऊपर। तो लेवल कभी-कभी खतरनाक होता है, ठीक है। तो इसके लिए हम यहाँ पे जोन का सहारा लेते हैं, जोन बनाना ज़्यादा अच्छा रहता है। तो जैसा कि हमने यहाँ पे बनाया कैसे, इसको हमने टच कराया, यहाँ से नीचे किया और ये पूरा हमने यहाँ से यहाँ तक का बना दिया, नीचे भी टच हो गया, ये ऊपर भी सारे विक हमने कवर कर लिया। अब ये पूरा जोन बन गया। अब देखेंगे यहाँ पे तो एक भी ये एक हो गया, दूसरी बार यहाँ पे हो गया, उसके बाद ये तीसरी बार हो गया, चौथी पांचवी बार हो गया, तो ये मल्टीपल हो गया, मल्टीपल। अगर ये लाइन जो है ना, अगर सिर्फ यहीं तक हम खींचते, ठीक है, तो ये सिंगल ही बोला जाता, सिंगल सपोर्ट जोन। और हमने यहाँ पे इसको एक्सटेंड किया तो अब देखिए यहाँ भी टच किया, यहाँ यहाँ, तो ये मल्टीपल सपोर्ट जोन हो गया, ठीक है। क्या हो गया, मल्टीपल सपोर्ट, क्योंकि ये जोन है, यहाँ से यहाँ तक का पूरा एरिया, यहाँ से यहाँ तक का पूरा एरिया है, तो एक, एक तरह से जोन है, ठीक है। इस जोन से मार्केट कहीं से भी रिवर्स कर सकता है, मतलब आप ऐसा समझिए, जैसे कि यहाँ से भी रिवर्स कर सकता है, यहाँ से भी आके रिवर्स कर सकता है, थोड़ा टच करके भी रिवर्स कर सकता है, ठीक है, या पूरा पूरा नीचे आके रिवर्स कर सकता है। तो ये पूरा जोन हो जाता है आपके साथ। वो कैंडल स्टिक आपको देखना पड़ेगा, अगर कोई कैंडल बुलिश कैंडल बनता है तो यहाँ से हम मतलब लॉन्ग करते हैं या बाई करते हैं, ठीक है, सपोर्ट से ऊपर जा सकता है। ये हो गया आपको जोन समझ में आ गया, सपोर्ट का कैसे किस तरह से काम प्लॉट हम यहाँ पे करते हैं, लेवल आपको समझ में आ गया और जोन भी आपको समझ में आ गया। अब इसी तरह से रेजिस्टेंस भी सेम तरीके से काम करता है। यहाँ पे हम वही चीज़ करते हैं, यहाँ पे ये जो हाईएस्ट हाईएस्ट पॉइंट था वो हम यहाँ पे से प्लॉट करते हैं। अभी देखिए यहाँ पे ये लेवल था, ये हमने क्या रेजिस्टेंस लेवल बनाया, ठीक है। मार्केट यहाँ तक आया था, दोबारा नीचे आ गया, दोबारा जब जाएगा तो देखिए ये लेवल के ऊपर गया लेकिन फिर से नीचे आ गया, है ना, लेवल है ये, ये क्या हुआ, लेवल है। अब उसी तरह से जो है हम यहाँ पे नीचे भी प्लॉट्स कर सकते थे, यहाँ पे भी लेवल सेट कर सकते थे, उसके अलावा जो है कि यहाँ लेवल बना सकते थे, लेकिन ये लेवल कभी-कभी परफेक्ट काम नहीं करते हैं, है ना। तो देखिए हम यहाँ पे इसे लेवल बनाते हैं, रेजिस्टेंस का लेवल मार्केट यहाँ से नीचे आया था, लेवल बनाते, लेकिन ऊपर ना जाके नीचे ही चला गया, टच भी नहीं किया वहाँ पे। ये हम यहाँ पे लेवल बना सकते थे, जैसे कि ये ऐसे हमने यहाँ पे लेवल बना दिया, ठीक है। ये लेवल मतलब रेजिस्टेंस लेवल है। तो अब ये लेवल आपको समझ में आ गया किधर गया। अब हम यहाँ पे अगर लेवल की जगह हम यहाँ पे क्या करते हैं, अगर जोन बनाते हैं। जैसे जोन बनाने के लिए हम यहाँ ऊपर पॉइंट पर टच करेंगे और जितना वीक लगा हुआ है पूरा पूरा हम कवर करने वाले हैं, ठीक है। ये आप देखिए यहाँ पे वीक यहाँ तक था, मतलब ये मार्केट एक बार यहाँ तक इस पॉइंट तक आया हुआ था, यहाँ तक आया तो उसके बाद यहाँ पे नीचे गया था, तो हमने पूरा क्या कि जोन बना दिया, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे जोन काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, थोड़ा सा ऊपर निकला लेकिन कैंडल क्लोज नहीं हुआ। अब देखिए यहाँ पे क्लोज नहीं हुआ, बस ऊपर जाके नीचे आ गया, मतलब ये जोन अच्छी तरीके से काम किया, मार्केट यहाँ से रिवर्स आ गया, ठीक है। ये जोन हो गया पूरा आपका, बराबर है। अब इसी तरह से ही मैं आपको एक एग्जाम्पल और बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे देखिए ये वो रेजिस्टेंस का था, मैं यहाँ पे एक और सपोर्ट बना देता हूँ। अगर देखिए यहाँ पे मैं बनाता ऐसे करके ऐसे एक्सटेंड करता, मार्केट यहाँ से आया था, अगर मार्केट यहाँ पे चल रहा है प्रेजेंट टाइम, अगर यहाँ पे अगर चल रहा है मार्केट, क्या हुआ इसी जोन से आके देखिए रिवर्स कर, कर गया है ना, सपोर्ट लेके ऊपर चला गया, ये होता है। और आप इसको जो है ना कि लॉन्गर टाइम फ्रेम में भी बना सकते हैं, जैसे अभी पाँच मिनट है, इसको मैं पंद्रह मिनट कर लेता हूँ, तो पंद्रह मिनट में भी आप ऐसा बना सकते हैं सपोर्ट। जैसे कि और एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको दिखाऊँ तो एक एरिया ये है, जैसे कि अगर आप यहाँ पे ऐसे जोन बनाते, ऐसे पकड़ के पूरा ऐसे जोन बनाते, जोन के नीचे निकला तो आपको समझ आइए कि वो नीचे जा सकता है, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए ये जोन आप बनाते हैं यहाँ पे ऐसा, तो ये जोन काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है बोलिए। इसी जोन से मार्केट बाउंस बैक कर गया। ये जोन अगर आप यहाँ पे बनाते, ये आप जोन ऐसे बनाते, काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, बराबर काम कर रहा है। ये रेजिस्टेंस जोन आप यहाँ पे बनाते इस तरह से, ये ये पूरा जो है कि आप ऐसे बना दीजिए, ऐसा बना दीजिए। देखिए यहाँ से मार्केट जो है रिवर्स हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से जो लेवल्स होते हैं वो काम करते हैं, सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बिहाफ पे ही लोग यहाँ पे ट्रेड प्लान करते हैं। ऐसे आप लेवल इसको बनाइए, बार बार मार्केट ऊपर निकल रहा है, मतलब सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है, ठीक है। इस तरह से ये भी आप यहाँ पे प्लॉट कर सकते थे, ऐसे कर, कर सकते थे यहाँ पे, लेकिन थोड़ा सा नीचे ये झटका दिया लेकिन फिर से निकल गया ऊपर, ठीक है। ये इस तरह से काम करता है। तो उम्मीद है support resistance जोन बनाना अब अब आपको जो है ना आ गया होगा, लेवल भी हो गया और जोन भी हो गया। अगला पॉइंट क्या है, ट्रेंड लाइन बेस्ड। तो अब हम यहाँ पे समझ लेते हैं ट्रेंड लाइन बेस्ड। अब इसमें क्या है, डाउन ट्रेंड है, falling support falling resistance, up trend है, राइजिंग सपोर्ट राइजिंग रेजिस्टेंस, ठीक है। अब यहाँ पे समझते हैं, चलो सबको एक बार डिलीट मारता हूँ। तो ट्रेंड लाइन का आप यूज कैसे करेंगे, यहाँ पे इसको जाएंगे, ये ट्रेंड लाइन सबसे ऊपर मिल जाता है, मैंने यहाँ पे फेवरेट लगाया हुआ, तो ट्रेंड लाइन यहाँ पे है, देखिए ये, ठीक है। अब मैं इसको यूज करूँगा। अब ट्रेंड लाइन कैसे होता है, अभी मान के चलते हैं, पाँच मिनट में करता हूँ इसको। ये देखिए मार्केट आया था नीचे, ऊपर जाने लगा और फिर आया दोबारा यहाँ तक आया, फिर ऊपर गया, ऊपर गया। तो हम यहाँ से इसे किन्हीं दो पॉइंट को टच कराना होता है, इस पर हमने क्लिक किया, यहाँ से हमने पिन किया और ये ऐसे एक्सटेंड मैंने कर दिया यहाँ से, ठीक है। अब यहाँ से देखिए यहाँ भी टच किया, थोड़ा सा यहाँ टच नहीं कर पाया, ऊपर चला गया, यहाँ टच किया, यहाँ टच किया, तो मतलब ये आप देखिए एक बार टच किया, दो तीन बार हो गया। तो अब यहाँ से मार्केट अगर इधर चल रहा है, अगर इस ट्रेंड लाइन को अगर ब्रेक करता है तो नीचे आ सकता है। अगर मैं इसको एक्सटेंड कर देता हूँ, इधर साइड कर देता हूँ, तो यहाँ पे थोड़ा सा मतलब जिग जैक हो गया, यहाँ पे मज़ा नहीं आया। अगर वन वे में इस तरह से आता है, अगर फॉल कर जाता है इस तरह से, अभी मैं आपको एग्जाम्पल और भी आगे दिखा रहा हूँ, समझ में आएगा।
तो क्या हुआ, ये ट्रेंड लाइन हमने यहाँ पे बनाया था और ये फॉल कर गया, नीचे आ गया, तो क्या होगा, ये, ये जो सपोर्ट था, क्योंकि मार्केट जो है ना कि इस ट्रेंड लाइन के ऊपर है, तो क्या होगा, जब भी मार्केट इधर आएगा तो सपोर्ट लेके ये ऊपर जाता रहेगा, लेकिन जब एक बार ब्रेक कर जाएगा तो फिर वो फॉल करेगा, नीचे की तरफ चला जाएगा, ठीक है। हमेशा आपको फॉल अगर ब्रेक करे तो तुरंत एंट्री नहीं लेना होता, थोड़ा सा ब्रेक करे, ऊपर रिटेस्ट करे, दोबारा से जब आए तब जाके आपको यहाँ पे एंट्री लेना होता है, क्योंकि एक बार यहाँ पे रिटेस्ट होता है, मार्केट ब्रेक किया लेकिन रिटेस्ट होकर दोबारा से नीचे आ सकता है, तब आपको लेना है। क्योंकि होता क्या है कि जो रजिस्ट-, जो सपोर्ट होता है, जो कि मैंने आपको बताया, वो बाद में रेजिस्टेंस बन जाता है, अगर ब्रेक हो गया तो रेजिस्टेंस बन जाता है, मार्केट दोबारा ऊपर जाएगा तो उसके ऊपर नहीं जाएगा, रेजिस्टेंस मतलब अवरोध उत्पन्न करेगा इस मार्ग में। चलो आगे एग्जाम्पल में देखते हैं और भी। देखिए जैसे हम यहाँ पे ऐसा ट्रेंड लाइन बना सकते थे, यहाँ से हम पकड़ते हैं इसको, मिनिमम दो पॉइंट को टच कराना रहता है, यहाँ से हमने टच करा, यहाँ पे टच करा, फॉल कर गया नीचे, आ गया आराम से, ठीक है। एक ट्रेंड लाइन हम यहाँ ऊपर से भी ऐसे ड्रॉ कर सकते थे, ऐसे ऐसे ऊपर की तरफ से यहाँ से पकड़ते ऐसे ड्रॉ कर सकते थे, ठीक है। अगर मार्केट यहाँ से ना के अगर इधर इधर निकल जाता तो फिर ये जैसे यहाँ से अगर निकलता तो हम यहाँ पे लॉन्ग कर सकते थे, या तो फिर हम इस ट्रेंड लाइन ऐसा ना बना के जो है कि ऐसा बना सकते थे, यहाँ से पकड़ते और ये इसको ऐसे टच कराते हुए यहाँ से ऐसे बना सकते थे, ठीक है। यहाँ पे जिग जग जिग जग मतलब कई बार टच कर रहा था, ऊपर निकलता तो ऊपर के लिए हम प्लानिंग कर सकते थे। बाकी और भी एग्जाम्पल यहाँ पे हम पकड़ते हैं। यहाँ पे देखिए ये ट्रेंड लाइन परफेक्ट बन रहा था, यहाँ से हम पकड़ते, मिनिमम दो टच होना चाहिए, तीन हो गया तो बहुत अच्छी बात है, फॉल किया गया नीचे। और भी आप एग्जाम्पल देख लीजिए, हम यहाँ ऊपर से भी ड्रॉ कर सकते हैं, ऐसे ऊपर से भी ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे जब ये आराम से निकला तो गया ऊपर। और भी अगर आप एग्जाम्पल देखना चाहें तो ये ट्रेंड लाइन यहाँ से भी जा रहा था, यहाँ से आप देखिए कितना बार टच किया है, कितनी बार टच किया है। ये जैसे ही ब्रेक होगा तो आप ट्रेड मार दीजिए नीचे की तरफ। और भी एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपको दिखाऊं, जैसे एक ट्रेंड लाइन यहाँ से भी बन रहा था, आप ऐसे पकड़ लीजिए, ऐसे करके ऐसे ऊपर गया। देखिए जब ऊपर जाता तो पहली बार एंट्री नहीं लेना होता है, यहाँ से ब्रेक किया, दोबारा रिटेस्ट किया, क्योंकि ये, ये क्या था ना कि मार्केट नीचे था तो ये एक तरह से रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, लेकिन जैसे यहाँ से ब्रेक किया नीचे आया तो या फिर ये सपोर्ट हो जाएगा, मतलब अब फिर इसके नीचे जाने में इसको तकलीफ होगी, ये जाने नहीं देगा क्योंकि अब वो सपोर्ट बन गया, फिर ये सपोर्ट से बाउंस बैक कर सकता है। अगर मैं इसको आगे एक्सटेंड करता हूँ, ऐसे आगे एक्सटेंड करता हूँ, अगर आप देखिए ऐसे करके, तो क्या हुआ, मार्केट नीचे नहीं जाने दिया इसको दोबारा से जो है ना कि यहाँ पे, क्योंकि जब तक इधर था ये, जब तक इधर था तो रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, लेकिन जैसे ही टूटा तो फिर वो सपोर्ट बन गया। अगर आप देखिए यहाँ से फिर से गया ऊपर, इसको मैं अगर आगे बढ़ा देता हूँ तो ये फिर आगे ऐसे आएगा, तो यहाँ पे भी सपोर्ट की तरह काम किया, मतलब ये ऊपर गया, ठीक है। इतना समझ में आया आपको। और एग्जाम्पल आप पकड़ सकते हैं, यहाँ से भी इसे ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन ये क्या हुआ, ऊपर ही निकल गया तो कोई बात नहीं, नीचे आया ही नहीं। और भी एग्जाम्पल यहाँ पे हम पकड़ते हैं, देखिए यहाँ से आ रहा था, ये ऊपर से हम यहाँ से इसे पकड़ते, इसको ऐसे ड्रॉ करते, यहाँ पे मिला, यहाँ पे मिला, ब्रेक किया, निकल गया ऊपर, बराबर है। इस तरह से आपको करना होता है, मतलब ये आप कहीं नीचे से भी ड्रॉ कर सकते हैं, ऊपर से भी ड्रॉ कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आपको एक बन रहा था, ऐसे यहाँ पे इसे ड्रॉ करिए सीधा सीधा, यहाँ ब्रेक किया, नीचे आ गया, आप यहाँ पे एंट्री प्लान करिए। तो अब आपको यहाँ पे ट्रेंड लाइन बेस भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस समझ में आ गया। अब अगला जो चैप्टर वो यहाँ पे समझ लेते हैं।
यहाँ पे फॉलिंग सपोर्ट फॉलिंग रेजिस्टेंस ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा। मतलब अगर ऊपर से नीचे आ रहा है तो क्या होगा कि फिर मतलब जैसे मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, चलो ठीक है। जैसे कि होता क्या है, अगर मार्केट अगर ऐसे चल रहा है, ऐसे चल रहा है, ऐसे ऐसे चल रहा है, तो हम यहाँ पे ऐसे ट्रेंड लाइन ऐसे बनाते हैं तो क्या होगा, ये सपोर्ट की तरह काम करेगा। मतलब ये मार्केट अप ट्रेंड में है और यहाँ पे हमने सपोर्ट बनाया तो ये क्या होगा कि राइजिंग सपोर्ट, ठीक है। ये क्या होगा, राइजिंग सपोर्ट। अगर ये हम यहाँ से इसे ऊपर से अगर लाइन खींचते हैं तो क्या होगा, राइजिंग रेजिस्टेंस, क्योंकि ये ऊपर से बार बार इस ट्रेंड लाइन से नीचे आ रहा है, तो ये क्या होगा, राइजिंग रेजिस्टेंस। समझ गए आप। इसी तरह से अगर मार्केट जो है ना कि अगर ये क्या हो गया इसमें, अगर ये मार्केट जो है कि अगर ये नीचे की तरफ आ रहा है ऐसे ऐसे, क्योंकि मार्केट हमेशा लगातार एक ही ट्रेंड में नीचे नहीं आता है, वो थोड़ा सा ऊपर जाके रिट्रेस करके फिर आता है। तो हम यहाँ पे ऐसे ट्रेंड लाइन जब बनाते हैं, ये ट्रेंड लाइन बनाएंगे तो क्या होगा, ये फॉलिंग रेजिस्टेंस, क्योंकि ये ऊपर की तरफ से है, मार्केट बार बार रिवर्स हो रहा है इस पॉइंट से। अगर हम यहाँ पे नीचे की तरफ बनाते हैं तो क्या होगा, फॉलिंग सपोर्ट, बराबर है। मार्केट इससे ये फॉल कर रहा है और बार बार ये सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है, तो एक चैनल यहाँ पे बन जाता है। क्या होता है, एक चैनल बन जाता है। जैसे ही चैनल ऊपर ब्रेक करेगा या फिर नीचे ब्रेक करेगा तेजी से, तो फिर वहाँ पे कुछ हम प्लान कर सकते हैं, है ना। ये हो गया, आपको समझ में आ गया होगा। अब अगला जो है पॉइंट हम यहाँ पे देखते हैं, मूविंग एवरेज यानी डायनामिक support resistance के बारे में अब हम यहाँ पे समझते हैं। इसमें भी मूविंग एवरेज लाइन बेस है, इसमें भी आपका जो है support resistance लेवल है और support resistance जोन है। कैसे होता है समझते हैं, आइए सबको डिलीट मारते हैं। अब हम यहाँ पे डायनामिक सपोर्ट और रेजिस्टेंस समझने वाले हैं। इंडिकेटर पे जाएंगे, यहाँ पे हम यहाँ पे सर्च कर लेंगे मूविंग एवरेज, चाहे आप ईएमए सर्च कर लीजिए, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, ठीक है, ये हो गया। यहाँ पे मूविंग एवरेज सिंपल है, मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल, चाहे कोई भी आप कर लीजिए, लगभग बराबर ही होता है, थोड़ा बहुत चेंजेस होता है। तो यहाँ पे आप देखिए ये आ गया, यहाँ पे देखिए मूविंग एवरेज हो गया, ये प्राइस के साथ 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 जो है ना कि ये ऊपर नीचे हो रहा है, ठीक है। लेकिन अब इसको हम आप यहाँ से जो है ना चेंज कर सकते हैं। अभी नाइन लेंथ है तो आप इसको ट्वेंटी कर सकते हैं, ज़्यादातर लोग ट्वेंटी भी यूज करते हैं। तो क्या होगा, ये प्राइस से थोड़ा सा डिस्टेंस बना लेगा, मतलब दूरी हो जाएगी प्राइस से, ठीक है। अभी देखिए हुआ क्या कि ये प्राइस ऊपर है और मूविंग एवरेज वाली जो लाइन है वो नीचे है। तो अभी ये प्राइस हुआ क्या, यहाँ से जैसे ऊपर गया तो यहाँ पे देखेंगे सपोर्ट मिला इसको, ये लेवल, ये मूविंग एवरेज ये डायनामिक है, मतलब ये प्राइस के साथ साथ चल रहा है, ये सब जाएगा तो इसके इसका सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है, इसका सपोर्ट लेके फिर से ऊपर जा सकता है। अगर ये ब्रेक हुआ तो देखिए यहाँ पे टच किया ना, ऊपर आ गया, मतलब नीचे आ गया, समझ रहे हैं। इसी तरह से जो है कि आगे आप देख लीजिए मार्केट फॉल किया तो इस मूविंग एवरेज से बार बार ये यहाँ से जो है कि रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। इसी तरह से आप जो है कि आगे भी देखिए यहाँ पे इसको भी यहाँ पे देख सकते हैं, मतलब एक तरह से रेजिस्टेंस ही था, थोड़ा सा ब्रेक करके वो ऐसा ट्रैपिंग वगैरह भी हो सकता है। तो बाकी और भी अगर आप देखिए इसमें होता क्या है कि अगर प्राइस, ये मूविंग एवरेज की लाइन है, अगर प्राइस ये ऊपर है तो यहाँ से सपोर्ट लेके बार बार ये सपोर्ट इस तरह से जा सकता है। अगर ये मूविंग एवरेज वाली लाइन अगर मान के चलते हैं प्राइस क्या होता है, अगर वो अच्छा मूविंग एवरेज वाली लाइन ऐसे होगी डाउन ट्रेंड में, तो क्या होगा, प्राइस यहाँ पे नीचे आ रहा है, जब भी ऊपर जाएगा तो यहाँ से रेजिस्टेंस की तरफ फेस करेगा, इस तरह से बार बार नीचे की तरफ आने का ट्राई करेगा, है ना।
ये होता है। बाकी यहाँ पे जैसे लेंथ हम यहाँ पे ट्वेंटी की जगह अगर हम फिफ्टी यहाँ पे कर देते हैं तो थोड़ा सा कम एंट्री आपको देगा, थोड़ा और दूर हो जाएगा, प्राइस से दूर होता जाएगा, जितना नंबर हम बढ़ाते जाएंगे वो प्राइस से दूर होता जाएगा। देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस मिला, इसको नीचे आ गया, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे देखिए सपोर्ट सपोर्ट सपोर्ट, ये भी सपोर्ट है, सब ऊपर गया। प्राइस अगर ऊपर जा रहा होता है मूविंग एवरेज की लाइन नीचे तो सपोर्ट मिलेगा, प्राइस अगर नीचे जा रहा है तो फिर क्या होगा, ऊपर जाकर मतलब वहाँ पे रेजिस्टेंस मिलके नीचे की तरफ आएगा। यहाँ पे देखिए सपोर्ट सपोर्ट ये आपको दिख रहा है ना, तो कभी कभी फिफ्टी वाला भी अच्छा काम करता है, लॉन्ग टाइम फ्रेम के लिए अच्छा काम करता है। यहाँ पे देखिए सपोर्ट मिल रहा है सबको, लेकिन यहाँ पे जिग जैग कर रहा है ऊपर नीचे अप, अप एंड डाउन, तो मतलब यहाँ पे मार्केट जो है ना साइडवेज है। इसको हम यहाँ पे बहुत सारे लोग टू हंड्रेड भी यूज करते हैं, ठीक है। यहाँ मैं टू हंड्रेड कर देता हूँ तो और ये दूर हो जाएगा, प्राइस से और दूर होता जाएगा, ठीक है। तो ये जल्दी आपको नहीं मिलता है, प्राइस से हमेशा आपको दूर ही दिखेगा। देखिए यहाँ पे सपोर्ट लिया, सपोर्ट ये मतलब थोड़ा सा रह गया था, बाकी देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस हुआ, रेजिस्टेंस हुआ, तो ये डायनामिक है। कुल मिला के प्राइस के साथ साथ आपका सपोर्ट और रेजिस्टेंस आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब ये, ये तो भैया लेवल हो गया, क्योंकि एक ही लाइन है मतलब लेवल है। अब जोन कैसे होता है, अभी इसको मैं यहाँ पे क्या करता हूँ नाइन कर देता हूँ, मान के चलते हैं नाइन में कर दिया, सेवन भी कर सकते हैं, कोई फोर्टीन भी कर सकते हैं। और एक मुझे और इंडिकेटर ई एम ए लेना पड़ेगा, ई एम ए, ठीक है, ये आप ले लीजिए। तो यहाँ पे एक का सेटिंग में फिफ्टीन कर सकते हैं या ट्वेंटी कर सकते हैं, ऐसा फिफ्टीन, चलो फोर्टीन कर देता हूँ, चलो फोर्टीन कर देता हूँ। तो अब देखिए यहाँ पे दो दो लाइन आपके साथ बन गई, ठीक है। तो अब ये क्या हुआ, पूरा जोन हो गया एक तरह से। मूविंग एवरेज का मतलब डायनामिक जोन हो गया सपोर्ट और रेजिस्टेंस का। तो क्या होगा कि प्राइस कहीं से, मतलब ये ऊपर वाली लाइन से भी ऊपर हो जा सकता है और थोड़ा सा बीच से या फिर नीचे वाली लाइन से भी ऊपर जा सकता है। तो ये जोन में, जैसा कि अभी मैंने आपको उधर वाला हॉरिजॉन्टल वाला बताया था ना, स्टैटिक वाला, तो कहीं से भी वो जा सकता है। यहाँ पे आप देखिए नीचे आ रहा था तो थोड़ा सा ऊपर जाके यहाँ पे मतलब ये इस जोन के अंतर्गत अंतर्गत जो है कि यहाँ पे देखिए बीच में आके चला गया ना, तो इस तरह से हमने एक जोन बना दिया। जोन के अंदर मतलब इस तरह से सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह ये काम करेगा, है ना। प्राइस नीचे जाएगा तो रेजिस्टेंस मिलेगा, अगर मूविंग एवरेज के ऊपर प्राइस चल रहा है तो क्या होगा, फिर वो सपोर्ट की तरह काम, देखिए यहाँ से आया था, बीच से ही बाउंस बैक करके ऊपर थोड़ा गया, तो इस तरह से ये काम करता है। मतलब ये डायनामिक support resistance का ये जोन हमने बना दिया दो मूविंग एवरेज यूज करके। इसका हम कलर वगैरह यहाँ पे हम चेंज कर सकते हैं, स्टाइल में जाके इसको हम यहाँ पे ऐसा रेड, एक का रेड कर सकते हैं, थोड़ा मोटा पतला यहाँ पे कर सकते हैं इस तरह से। वो सेटिंग बाद में आप अपने हिसाब से छेड़खानी कर लीजिएगा। ये हो गया डायनामिक, आपको समझ में आ गया होगा। आप इसको जो है ना कि आप नंबर जो है कि यहाँ पे बीस कर लीजिए, आप कि पहले वाला जो नौ था उसको सात कर लीजिए, पाँच कर लीजिए, सब बढ़ा लीजिए। तो देख लीजिए अपने हिसाब से कौन सा परफेक्ट काम कर रहा है, जितना ज़्यादा एक्यूरेसी जिसमें ज़्यादा रहे आप वही यूज करिए, ठीक है। सबका अलग अलग तरीका होता है, अपने हिसाब से यूज करते हैं। ये भी आपको समझ में आ गया मूविंग एवरेज जो डायनामिक है। अभी अगला चैप्टर क्या है इसमें, characteristic support becomes resistance, resistance become support. अब इसको समझते हैं।
इस सबको डिलीट करते हैं। यहाँ पे देखिए होता क्या है, जैसे ये ये सपोर्ट है, Resistance मान के चलते हैं, प्राइस जो है ना कि यहाँ से आ रहा है, एक बार रिवर्स हुआ, दूसरी बार इसको Resistance मिला, रिवर्स हुआ, तीसरी बार भी रिवर्स हुआ, चौथी बार क्या करेगा, होता क्या है, ये एक ऐसा लेवल है, मान के चलते हैं कोई ऐसा छत छत इसको मान लीजिए, या फिर कोई ऐसा लेवल, जब बार बार वहाँ पे इसे आप पुश करेंगे, हथौड़ी मारेंगे, है ना, धक्का मारेंगे उसको, तो क्या होगा कि एक बार लगेगा तो थोड़ा क्षति होगी उसमें, कमज़ोर होगा, दूसरी बार लगेगा और ज़्यादा कमज़ोर होगा, तीसरी बार लगेगा और ज़्यादा कमज़ोर होगा, चौथी बार तो हो सकता है कि चौथी बार में टूट जाए वो, है ना, कभी ना कभी तो टूटेगा ही, चौथी बार में, पांचवी बार में टूटेगा, टूट जाएगा। तो ये पहले क्या था, ये Resistance था, तो अब ये टूट के मतलब Resistance यहाँ से ब्रेक हो गया, यहाँ से ब्रेक हो गया। अब ये जब भी प्राइस अगर नीचे आएगा, ठीक है, तो अब ये जो Resistance पहले था, अब क्या काम करेगा, वो सपोर्ट की तरह काम करेगा। अब प्राइस को जो है वो नीचे नहीं जाने देगा, मतलब ये सपोर्ट बन जाएगा, फिर से प्राइस ऊपर जाएगा, फिर ये नीचे आएगा, फिर से प्राइस ऊपर जा सकता है, या फिर अगर ये गलती से अगर ये सपोर्ट टूट गया, इसको हम आगे एक्सटेंड कर देते हैं, तो यहाँ से फिर जब नीचे आ जाएगा ना प्राइस, अगर ब्रेक हो जाएगा तो फिर जब ऊपर जाएगा तो फिर ये Resistance वापस से बन जाएगा, ठीक है, Resistance फिर से वापस बन जाएगा। मतलब अगर एक बार सपोर्ट टूट गया, जैसे कि ये सपोर्ट यहाँ पे सपोर्ट था, प्राइस ऊपर से आ रहा था, दूसरी बार आया, ये तोड़ दिया, अब नीचे से जब ऊपर जाएगा ना तो अब इस लेवल या इस जोन के ऊपर जाने में इसको तकलीफ होगी, जा नहीं पाएगा, फिर ये क्या करेगा, Resistance की तरह काम करेगा, जो कि पहले सपोर्ट की तरह काम कर रहा था। तो मतलब यहाँ पे क्या होता है, सपोर्ट टूटता है तो Resistance बन जाता है, और Resistance टूटता है तो सपोर्ट बन जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। देखिए जैसे कि यहाँ पे हम ऐसा लाइन बनाते हैं, ये ये अगर हम यहाँ से ऐसे जोन बना देते हैं ऐसे करके, ये पूरा, ठीक है, देखिए परफेक्ट एग्जांपल है। मार्केट क्या था, यहाँ पे सपोर्ट ले रहा था, दूसरी बार सपोर्ट ले, लेकिन इस बार यहाँ पे टूट गया, टूट गया तो अब देखिए मार्केट नीचे आ गया। अब ये जब भी दोबारा जाएगा तो इस जोन से, आप देखिए यहाँ से इस जोन से क्या हुआ, मार्केट रिवर्स हो गया, मतलब अभी क्या हो गया, Resistance की तरह काम कर गया। यहाँ पे तो सपोर्ट की तरह काम, लेकिन यहाँ जैसे ही टूटा यहाँ पे आपका Resistance बन गया, मार्केट यहाँ से नीचे जाने लगा। और एक बार और आप देखें यहाँ भी थोड़ा सा नीचे जाने का प्रयास किया, लेकिन मोमेंटम ऊपर की तरफ ज़्यादा था तो निकल गया। समझ गए आप, इस तरह से एक एग्जांपल आपको मैंने ये बता दिया, सपोर्ट बिकम Resistance. अब यहाँ पे Resistance बिकम सपोर्ट, उसका भी एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। जैसे एक छोटे से एग्जांपल की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देखिए, ये जो जैसे कि ये प्राइस था, यहाँ से ये ऊपर गया था, लेकिन इस जोन से जो है ना कि रिवर्स हो गया था, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसे क्या करते थे, क्या कर देंगे, एक ऐसा जोन बना देंगे, ऐसे करके ऐसे जोन बना देंगे, ठीक है। लेकिन अगली बार में ही क्या हुआ, यहाँ पे मार्केट इस सपोर्ट मतलब इस Resistance को तोड़ के निकल गया ऊपर, और उसके बाद जब ये दोबारा से आने लगा तो इसी जोन से देखेंगे तो यहाँ से क्या हुआ, ये बाउंस बैक हो गया, इसी जोन से दोबारा से रिवर्स हो गया। मतलब क्या हुआ, पहले यहाँ तो ये Resistance था, लेकिन यहाँ पे जैसे ही टूट गया, दोबारा जब मार्केट आया तो क्या होगा, यहाँ पे सपोर्ट बन गया, इसको यहाँ से पुश करके ऊपर पहुँचा दिया। देखिए एक एग्जाम्पल आपको यहाँ पे भी दिख जाएगा, ये देखिए यहाँ से मार्केट रिवर्स आया, दोबारा रिवर्स आया, तीसरी बार, चौथी बार, और यहाँ पे पांचवी बार भी रिवर्स आ गया। तो अगर हम यहाँ से इसे प्लॉट कर देते हैं ऐसे करके, ऐसा ये पूरा जोन बना देते हैं, तो अब देखिए यहाँ से बार बार रिवर्स हो रहा था, जैसे ये टूटा तो अभी यहाँ पे सपोर्ट लिया, दोबारा ऊपर गया, फिर से यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर यहाँ पे जा रहा है बराबर, ठीक है। समझ में आ गया आपको। इस तरह से क्या होता है कि ये और भी आगे से देखिए, यहाँ पे यहाँ पे भी पूरा ये रेजिस्टेंस, ये पूरा जोन जो है ना रेजिस्टेंस था, जैसे यहाँ से ब्रेक हुआ ऊपर गया तो यहाँ से इसी जोन से फिर से ये वापस चला गया। क्लियर हो गया अभी आपको, support becomes resistance, resistance become support, ये जब भी टूटता है तो। अभी अगला जो पॉइंट है वो क्या है, channel based support and resistance, ठीक है। चैनल इसमें बनेगा, कैसे बनेगा, एक रेंजिंग मार्केट होता है जिसमें कि दो कैटेगरी है, एक्यूमुलेशन फेज और डिस्ट्रीब्यूशन फेज। ट्रेंडिंग ट्रेंडिंग हो गया दूसरा, मतलब इसी चैनल बेस में जिसमें डाउन ट्रेंड होता है और अप ट्रेंड होता है। तो यहाँ पे हम पहले रेंजिंग समझ लेते हैं, एक्यूमुलेशन जोन और डिस्ट्रीब्यूशन जोन। मार्केट होता क्या है, किस तरह से काम करता है, जैसे कि जब भी मार्केट ऐसा फॉल हो रहा होता है तो किसी जोन पे आके साइडवेज ऐसा हो जाता है, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पे बोलते हैं एक्यूमुलेशन जोन, मतलब यहाँ पे लोग शेयर इकट्ठा कर रहे हैं, एकत्रित कर रहे हैं, बाई बाई कर रहे हैं। तो इसमें क्या होता है कि <clears throat> यहाँ पे एक ऊपर साइड से हम ऐसे लाइन बना देते हैं और एक यहाँ पे बना देते हैं नीचे साइड से लाइन, ठीक है। तो इसको पहले डिलीट करता हूँ। तो मार्केट इसमें क्या करता है, ऐसे आया, यहाँ से आया और इस जोन में साइडवेज हो गया मार्केट। तो ये क्या हुआ, एक जोन बना दिया। ये अप साइड का मतलब ये एक तरह से आपका रेजिस्टेंस जोन हो जाता है और ये आपका ये सपोर्ट वाली सपोर्ट वाला लेवल होता है। यहाँ से मार्केट नीचे आएगा, यहाँ से फिर इससे सपोर्ट लेके ऊपर जाएगा, फिर यहीं से support resistance लेके नीचे आएगा, फिर यहाँ से ऊपर जाएगा। इस तरह से काम करता है। अगर ये फिर ये ब्रेक हुआ तो ऊपर निकलेगा, अन्यथा जो अगर नीचे ब्रेक हुआ तो नीचे निकल जाएगा, ठीक है। ये इस तरह से होता है, एक मतलब एक साइडवेज मतलब ये चैनल हो जाता है, ठीक है। ये चैनल बेस्ड जो कि मैंने आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताया। तो यहाँ पे लोग क्या करते हैं कि यहाँ सपोर्ट पे बाई करते हैं, रेजिस्टेंस पे सेल करते हैं, सपोर्ट पे बाई करते हैं, यहाँ पे सेल करते हैं। इस तरह से यहाँ पे लोग ट्रेडिंग ट्रेडिंग करते हैं। ये क्या होता है, साइडवेज मार्केट में इस तरह से पैटर्न होता है, इसको बोलते हैं एक्यूमुलेशन जोन। इसी तरह से जब मार्केट ये ऊपर चला जाता है, ऊपर जाने के बाद फिर से यहाँ पे किसी जोन में यहाँ पे ऐसा साइडवेज हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम ऐसे प्लॉट कर देते हैं और एक यहाँ पे नीचे ऐसे चैनल बना देते हैं। तो ये होता है डिस्ट्रीब्यूशन फेज, ठीक है। मार्केट अगर ऊपर गया तो डिस्ट्रीब्यूशन फेज मतलब यहाँ पे लोग अभी सेलिंग कर सकते हैं, ठीक है। जिन्होंने यहाँ पे बाइंग किया था अभी इस पॉइंट पे जाके अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, यहाँ पे सेलिंग कर सकते हैं। तो इसमें क्या होगा, जो प्राइस होगा ये सपोर्ट होगा नीचे वाला और ऊपर वाला जो है कि सेम उसी तरह से, बिल्कुल एकदम उसी तरह जैसा कि अभी मैंने आपको यहाँ पे बताया था, उसी तरह से यहाँ पे support resistance इस तरह से करता रहेगा। लोग ऊपर बेचेंगे, नीचे खरीदेंगे। जैसे अगर ये ब्रेक करके ऊपर निकलेगा तो ऊपर निकल जाएगा, अगर यहाँ से फॉल कर गया तो ये फॉल कर जाएगा। फिर जब दोबारा से इस जोन में जाएगा तो यहाँ पे क्या होगा, फिर ये रेजिस्टेंस की तरफ बिहेव करेगा और इस जोन से फिर से मार्केट नीचे की तरफ पुश करेगा, ठीक है। जैसे कि अगर ये ये जोन है, अगर नीचे ब्रेक हुआ ऊपर जाएगा तो फिर से यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरफ पूरा ये जोन काम करेगा, ऊपर नहीं जाने देगा, समझ गए आप। अगर ये नीचे आ गया तो ये जोन जो था एक्युमुलेशन वाला तो फिर से यहाँ से बाउंस बैक कर सकता है फिर से, क्योंकि इसको यहाँ पे सपोर्ट मिल सकता है अगर ये यहाँ पे ब्रेक हुआ तो। ये आपको समझ में आ गया चैनल बेस अगर मार्केट साइडवेज है तो, साइडवेज चाहे नीचे हो चाहे साइडवेज ऊपर हो, समझ गए।
जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताऊं तो हम यहाँ पे ऐसा लाइन बना सकते हैं, रेक्टेंगल का भी हम यूज कर सकते हैं। जैसे कि एक ये जोन आप देखिए, यहाँ पे मार्केट क्या कर रहा है, up and down up and down, जैसे यहाँ से ब्रेक हुआ नीचे चला गया। उसके अलावा जो है कि आप इधर भी देख लीजिए कहीं, आपको ये सब सारे एग्जाम्पल देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे देखिए ये जोन बना रहा था, ये एक जोन यहाँ पे है, ठीक है, market up and down up and down करता रहा, फिर जैसे ब्रेक किया ऊपर निकल गया। यहाँ पे भी एक जोन बन रहा था, उसके अलावा जो है कि ये भी जोन एक बन रहा था, यहाँ पे भी आप ऐसे देखिए ये जोन जैसे फॉल ब्रेक हुआ नीचे आ गया, है ना। इस तरह से आप यहाँ पे प्लान कर सकते हैं ट्रेडिंग करने का। यहाँ पे भी देखिए ये जोन बन रहा है, ये जोन पूरा आपका है, ये एक तरह से चैनल अप एंड डाउन हुआ, मार्केट यहाँ से ब्रेक हुआ निकल गया ऊपर, समझ गए, इस तरह से होता है। यहाँ पे भी है छोटा सा, आप देखिए यहाँ से ऐसे करके आप बना लीजिए, up and down up and down निकल गया ऊपर। यहाँ पे भी है, ये देखिए यहाँ पे ऐसे बना गया, समझ गए आप। ये तो हो गया, मतलब मार्केट अगर साइडवेज है तो हमने यहाँ पे चैनल बना दिया अप एंड डाउन, ऊपर रेजिस्टेंस नीचे सपोर्ट, ठीक है। अब जो दूसरा इसमें मैंने आपको बताया था क्या है, वो ट्रेंडिंग मार्केट, डाउन ट्रेंड चल रहा है या फिर अप ट्रेंड चल रहा है, तो उसमें चैनल कैसे बनता है वो अब आपको मैं यहाँ पे बताता हूँ। देखिए यहाँ पे मार्केट डाउन ट्रेंड आया था, तो ये चैनल के लिए आपको ये वाला टूल यूज करना पड़ेगा। ये कहाँ रहता है, आई थिंक इसी में रहेगा, ये आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ये पैरेलल चैनल है ना, इस पर आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है और ऐसे यहाँ पे प्लॉट करना है, ऐसे करके ये नीचे करना है और फिर ये नीचे ले आना है। तो आपको देखिए, आप देखिए यहाँ पे चैनल बन गया, ठीक है। जैसे ही ये चैनल यहाँ से ब्रेक हुआ ऊपर की साइड, ये थोड़ा सा मार्केट यहाँ से ऊपर गया, ये चैनल हमने बना दिया। नीचे वाला क्या हुआ, ये सपोर्ट हो गया, और ऊपर ऊपर वाला क्या हुआ, और रेजिस्टेंस हो गया। मार्केट फॉल कर रहा है लेकिन फिर भी यहाँ पे एक चैनल बना रहा है, चैनल के तहत मार्केट जो है ना कि ऊपर up and down up and down करता जा रहा है। अब देखिए यहाँ पे चैनल से ब्रेक कर गया, नीचे ऊपर कर रहा है। यहाँ पे भी चैनल बना बन रहा था, आप यहाँ पे देखिए ऐसे करिए, इसको नीचे ले जाइए और ऐसे कर दीजिए। तो अब देखिए यहाँ पे भी चैनल बना, जैसे ब्रेक हुआ निकल गया ऊपर। अब अगर ये ये तो डाउन ट्रेंड का हो गया। इसी तरह से ही मैं आपको अप ट्रेंड का भी बताता हूँ। जैसे कि अगर पाँच मिनट की जगह इसको मैं अगर पंद्रह मिनट कर दूँ तो इधर गया, देखिए यहाँ से एक चैनल बना रहा था, आपको ये यहाँ से इसे पकड़ना है, इसको ऊपर ले जाना है, फिर नीचे ऐसे करके ऐसे कर देना है, मतलब पॉइंट मिलना चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई पॉइंट, देखिए यहाँ नीचे से कोई पॉइंट नहीं मिल रहा था, यहाँ पे ऐसे करूँगा तो पॉइंट मिल रहा है। तो यहाँ पे क्या हुआ, चैनल ब्रेक हुआ तो ये नीचे फॉल कर गया, है ना। इसी तरह से आपको चैनल बनाना है, यहाँ पे भी चैनल बन सकता था, यहाँ पे भी आप ऐसे बना लीजिए, ऐसे करके कम से कम दो तीन पॉइंट ऐसे टच होने चाहिए, ऐसे करना चाहिए आपको, ठीक है। ये चैनल बना, ब्रेक हुआ, नीचे आ गया। इसी तरह से ये ऊपर से ड्रॉप हो रहा था तो आप यहाँ पे ऊपर से भी चैनल बना सकते थे, ऐसे करके, ये ऐसे करके निकल गया ऊपर, ठीक है। इस तरह से आपको यहाँ पे प्लान करना होता है। ये थोड़ा सा आपको टाइम के साथ सब कुछ चीज़ें आएंगी। यहाँ पे भी देखिए चैनल बन रहा था ना, यहाँ पे भी ऐसे प्लॉट करते हैं आप, ऐसे करके यहाँ से फॉल किया, नीचे गया, ठीक है। इस तरह से आप यहाँ पे ट्रेडिंग का प्लान कर सकते हैं।
यहाँ पे भी देखिए एक चैनल बना रहा था, ये ऐसे आप प्लॉट कर लीजिए, ऐसे कर लीजिए, यहाँ पे निकल गया ऊपर। मतलब ये क्या हुआ है कि मार्केट अगर ट्रेंड में है, डाउन ट्रेंड में चाहे अप ट्रेंड में है, तो आप यहाँ पे चैनल बना सकते हैं। अभी इसके पहले मैंने आपको साइडवेज वाला बताया था, जैसे कि आप यहाँ पे चाहें तो ये तो मतलब वो वाला हो गया साइडवेज वाला है ना, जो कि आपका डिस्ट्रीब्यूशन फेज है। ये ये क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन फेज। तो ये आप यहाँ पे कैसे कर सकते हैं ऐसा। यहाँ पे देखिए चैनल बन रहा था कि नहीं बन रहा था, यहाँ पे ऐसे आप प्लान करिए, अब एक इधर गया, ऐसे आप करिए, नीचे आप ऐसे कर दीजिए। देखिए चैनल बनाना, यहाँ से चैनल से ब्रेक हुआ, दोबारा ये क्या हुआ, दोबारा से यहाँ तक ऊपर गया, तो किस तरह से काम कर रहा है, रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है, क्योंकि इस चैनल से यहाँ से फॉल किया था, दोबारा इस जोन से क्या हुआ, अब ये रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। अगर ये ऊपर निकल जाता तो फिर क्या होता, ये सपोर्ट की तरह यहाँ पे काम करने लगता, बराबर है। एक चैनल यहाँ पे बन रहा था, ऐसे करके आप बना सकते थे, ये ब्रेक किया ऊपर निकल गया, यहाँ पे भी ऐसे चैनल था, यहाँ पे निकल गया ऊपर, ठीक है। तो उम्मीद है कि अब आपको जो है ना कि ये चैनल सबको समझ में आ गया होगा। अभी अगला कुछ पॉइंट यहाँ पे छूट रहा है क्या, देखिए जैसे कि यहाँ पे है, अब आप यहाँ पे ऐसे हॉरिजॉन्टल लाइन ये वाला आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं, ये आपने कर दिया, या फिर आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, ये सपोर्ट जोन बना सकते हैं, इसको ऐसे पूरा जोन बना सकते हैं, ठीक है। मार्केट अगर इसको फॉल कर सकता है, अगर ये करेगा भी फॉल तो लास्ट वाला जोन अगर आप देखेंगे तो यहाँ तक का है, ये वाला आप बना दीजिए, तो मार्केट यहाँ से यहाँ तक आ सकता है। अगर इसको भी फॉल कर जाता है तो अगला जो है कि यहाँ पे मिल जाएगा आपको, यहाँ पे ऐसे ही इसको आप प्लॉट कर दीजिए, ठीक है, यहाँ तक भी मार्केट आ सकता है, इसको आप एक्सटेंड भी कैसे कर सकते हैं। अगर ये ऊपर की तरफ निकलता है तो यहाँ पे आप देखिए ये एक जोन आपका रेजिस्टेंस जोन यहाँ पे रहेगा, अगर ये ऊपर जाता है तो यहाँ से भी फॉल कर सकता है। अगर ये इसको ब्रेक कर दिया, ठीक है, अगर ये ब्रेक करके अगर ये ऊपर गया, अब इसको अगर ब्रेक करके ऊपर गया दोबारा से आएगा तो क्या करेगा, ये सपोर्ट की तरह यहाँ पे बिहेव करेगा, मार्केट को यहाँ से पुश करने की तैयारी करेगा, मतलब मतलब प्लान करेगा यहाँ पे, है ना। आप चाहें तो यहाँ से ट्रेंड लाइन भी ऐसा बना सकते हैं, ट्रेंड लाइन का अब अभी आपको जो है ना रेजिस्टेंस देखने को मिल जाएगा, यहाँ से आप प्लॉट कर लीजिए ऐसे करके, यहाँ टच हुआ, यहाँ टच हुआ, अगर प्राइस जो है कि इसको ऊपर निकल गया तो निकल जाएगा। आप यहाँ से भी ट्रेंड लाइन ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं, ये रहा, यहाँ से भी ऐसे ड्रॉ कर लीजिए ट्रेंड लाइन, ठीक है। आप जिधर भी ब्रेक करेगा उधर की आप प्लानिंग कर सकते हैं। अगला जो टारगेट होगा अगर ऊपर ब्रेक करेगा तो ये वाला जोन है, यहाँ से ये आप ऐसा रेजिस्टेंस बना लीजिए। अगर ये नीचे फॉल करता है तो अगला टारगेट यहाँ तक आप प्लान कर सकते हैं, क्योंकि ये सपोर्ट जोन है, यहाँ से मार्केट जोन है सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है, तो आप यहाँ से यहाँ तक का टारगेट ले सकते हैं। अगर ये ऊपर ब्रेक करता है तो यहाँ से यहाँ तक का टारगेट आप ले सकते हैं, प्लान कर सकते हैं। अगर ये अगर इसको भी नहीं, यहाँ से भी सपोर्ट नहीं ले पाया तो अगला जो टारगेट रहेगा आपका बिल्कुल यहाँ तक का हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बिहाफ पे लोग यहाँ पे ट्रेडिंग प्लान करते हैं। बहुत सारी और भी चीज़ें धीरे धीरे आप लोगों को समझ में आएगा। उम्मीद है कि मैंने आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस का पूरा ए बी सी डी सिखा दिया है, अब आपको दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैंने इसमें सारी चीज़ें यहाँ पे कवर कर दी, कुछ भी नहीं बचा हुआ है, ठीक है। डायनामिक मैंने आपको बता दिया, आपको मैंने स्टैटिक में बता दिया, horizontal base, trend line base, channel base, सब कुछ इंक्लूड, लेवल हो गया, जोन हो गया, ठीक है, एक्युमुलेशन जोन है, डिस्ट्रीब्यूशन जोन है।
मार्केट अगर साइडवेज है तो किस हिसाब से है, अगर मार्केट ट्रेंड में है तो किस हिसाब से चैनल बना, एवरीथिंग सब कुछ कंप्लीट। उम्मीद है कि अब आपको दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लिए, है ना। मजा आया आपको? वीडियो को लाइक करिए, चैनल आप सब्सक्राइब करिए। इसी तरह से अगर आप मोटिवेशन मेरा बढ़ाएंगे सपोर्ट करके, तो यकीन मानिए मैं आज, आज मतलब क्या आने वाले टाइम में प्रॉफिटेबल ट्रेडर आपको मैं बना के तभी छोड़ने वाला हूँ, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर किसी अनदर टॉपिक से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. जय हिंद, जय भारत।